एक चीज देखी कमल जी आपने, जो ईशा के पापा आए उन्होंने ईशा को गलत चीजों के लिए कहीं सपोर्ट नहीं किया।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, मैं सर की दिल से रिस्पेक्ट करती हूँ। इनफैक्ट मैं आपको एक इंसिडेंट बताती हूँ। मेरी और ईशा की एक छोटी सी नोकझोंक हुई थी सेट पे, तो मैंने आ, इसके फादर को जाके बोला था कि आपकी बेटी बहुत बदतमीज है, ये बहुत बदतमीजी से बात करती है बड़ों से।
हम्म।
तो तभी उन्होंने मुझे बोला था कि नहीं, मैं उसको समझाऊंगा, आप इस चीज के लिए बिल्कुल चिंता मत करो, जो भी हुआ है उससे मैं बात करूंगा।
अच्छा।
और मुझे हमेशा लगता था कि ईशा के father is the right person to talk about anything. तो तभी मैंने इंतजार किया था। मैंने, मेरा नेचर है, मैं ऐसे तू तू मैं मैं नहीं लड़ सकती। वो ईशा बोल रही थी, मैं चुपचाप सुन रही थी।
हाँ।
मैं, मैंने बोला तुम बोल लो जितना बोलना है। दरवाजे पे खड़े होके मैं चेयर पे बैठी, मैं अपने हेडफोन लगा के आराम से बैठ गई, क्योंकि मैं लेती ही नहीं हूँ। जब तक मैं लूंगी नहीं तब तक यहाँ नहीं जाएगा, तब तक मैं रिएक्ट नहीं करूंगी। पर मुझे बाकी लोगों ने बताया कि ये ये बोल रही थी, वो बोल रही थी।
हम्म।
मैंने बोला इट्स ओके, बोल दिया ना उसने। मैंने उससे ईशा से बात नहीं की, बहुत टाइम तक हमारी बातचीत नहीं हुई। इनफैक्ट जो हमारे प्रोड्यूसर थे उन्होंने आके ईशा को बोला कि Isha you are wrong, you should go and say sorry to Sati. She came and she said sorry, but somehow she was not feeling that time, that sorry she was not feeling. And I said कि okay. तो उसके बाद भी उसका बिहेवियर थोड़ा सा टुवर्ड्स मी ऐसा ही था। बट जब ईशा के फादर आए, मैंने ईशा के फादर से बात की कि she was so rude towards me and she was, her behaviour was not right towards me.
hmm.
Isha के फादर ने उसको समझाया कि this was wrong. Then Isha came to me and said, said sorry.
hmm.
Then I felt को okay, she's saying sorry from दिल से now, it's okay. तो चीजें हमारे बीच में नॉर्मल हो गई।
ओके। हम्म, क्योंकि पापा ने चाहे वो ब- अभिषेक को बुली करने वाली बात हो, अभिषेक की मम्मी से जो इसने माफी मांगी वो बात हो, या फिर अनुराग के फैंस वाली जो ऐश्वर्या को निकाला, इन सारी चीजों से ऐसा लगा कि वो ईशा को बिल्कुल सही चीजें गाइड करके गए, उन्होंने कहीं पर भी उसकी गलती को छुपाया नहीं।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं, बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने अपनी बेटी को समझाया है और बहुत ही डिग्निफाइड तरीके से उन्होंने हर चीज को वो किया है।
हम्म।
मेरी रिस्पेक्ट मतलब उनके लिए बढ़ गई है, सीरियसली।
हाँ। एक चीज और लगी कि वो शायद समर्थ के साथ ईशा को देखकर खुश नहीं है, तो आपने देखा जिस तरीके से।
बिल्कुल कोई फादर नहीं होगा, कोई फादर नहीं होगा जो नॉट इवन की सॉरी।
हम्म। क्योंकि वो अभिषेक से अपसेट नहीं दिखे, वो अभिषेक से अपसेट नहीं दिखे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मैं बोल रही हूँ ना कि अ, जो सब हो रहा था ना हिना, इतनी छोटी उम्र में उनकी बेटी और समर जो चीजें कर रहे थे, वो किसी फादर को प्राउड नहीं होगा।
हम्म।
उन्होंने बोला था कि बेटा आगे बढ़ना है पर इज्जत के साथ, इज्जत गंवा के नहीं।
हाँ, हाँ।
तो बहुत बड़ी बात है एक फादर के लिए अपनी बेटी को ये बात बोलना, बहुत बड़ी बात है।
हाँ। हम्म।
तो उस चीज के लिए समर से नाराज होना बनता था उनका, कोई भी फादर होता वो नाराज ही होता।
हम्म।
मेरा दरवाजे के हैंडल पे सर मुंह लगा और ये निशान है मुझे कल की।
ओ।
और ये उस टाइम पे सिर्फ मैं नहीं थी, मेरे साथ और भी मेरे को आर्टिस्ट उस रूम में थे जिन्होंने सबने ये बात सुनी। ये ईशा की खुद की वर्डिंग है कि उसकी मम ने उसे मारा था, ना कि अभिषेक ने।
ओके।